गुड मॉर्निंग मैं Ravi Kumar lecturer computer science GPC Dungarpur. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे डेटा Warehouse के बारे में। डेटा Warehouse का Introduction, Definition और कैरेक्टरिस्टिक्स। डेटा Warehouse हमें ऐसा आर्किटेक्चर और टूल्स प्रोवाइड करता है जिससे बिजनेस एग्जीक्यूटिव्स है वो सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, समझ सकते हैं और डेटा को यूज कर सकते हैं ताकि उनके जो बिजनेस है उसके अंदर अच्छी स्ट्रेटेजी डिसीजन लिया जा सके, अच्छी प्लानिंग कर सके। डेटा Warehouse है वो एक लेटेस्ट और बहुत ही ज़रूरी मार्केटिंग हथियार है आज के ज़माने में, क्योंकि डेटा Warehouse के अंदर हम कस्टमर्स के बारे में इंफॉर्मेशन स्टोर करके रखते हैं। कस्टमर्स के बारे में पर्सनली नहीं, कस्टमर्स का जो खरीदने का जो तरीका है, पैटर्न है, उसके बारे में हम इंफॉर्मेशन स्टोर करके रखते हैं और उससे हम सीखते हैं, डेटा को यूज करके सीखते हैं कि कस्टमर्स की ज़रूरत क्या है, कैसे कस्टमर्स को अच्छे प्रोडक्ट्स अवेलेबल करा सकते हैं, उनकी रेंज क्या होगी प्रोडक्ट्स की, क्या उनकी प्राइस रखी जाएगी, क्या सर्विसेज है, क्या कस्टमर्स डिमांड करते हैं, कौन सी सीजन में किस प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा होती है, कौन से एरिया में कौन से प्रोडक्ट की ज़्यादा होती है। तो कंपनीज ये सारा एनालिसिस करके फ्यूचर के लिए प्लानिंग करती है। डेटा Warehouse है वो एक सिस्टमेटिकली कंसिस्टेंट डेटा स्टोर होता है और ये सर्व करता है physical implementation of decision support data model. Data warehouse store रखता है इंफॉर्मेशन किसी भी जो एंटरप्राइज है उसकी जो स्ट्रेटेजिक डिसीजन है उसके ज़रूरत की इंफॉर्मेशन।
एक डेटा Warehouse को एक अलग तरीके से हम देख सकते हैं, जिसमें वो एक ऐसा आर्किटेक्चर है जो बनाया हुआ होता है इंटीग्रेट करके मल्टीपल और अलग अलग तरीके के जो सोर्सेज है वहाँ से इंफॉर्मेशन गैदर करके। और ये ऐसा सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होता है जो सपोर्ट करता है एड हो क्यूरीज को, एनालिटिकल रिपोर्टिंग को और डिसीजन मेकिंग को। कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो डेटा Warehouse की जो इंफॉर्मेशन है उसको यूज करती है अपने जो बिजनेस के डिसीजन मेकिंग एक्टिविटीज़ है उनको सपोर्ट करने के लिए। उसमें कुछ तरीके दे रखे हैं। पहला है कि कस्टमर्स का फोकस है वो इंक्रीज करना, अपने प्रोडक्ट के ऊपर कैसे फोकस इंक्रीज किया जाए कस्टमर्स का। इसके अंदर शामिल है कस्टमर्स का जो बाइंग पैटर्न है उसको एनालिसिस करना। बाइंग पैटर्न में क्या, बाइंग की प्रीफ्रेंस कि कस्टमर कौन से प्रोडक्ट को ज़्यादा प्रीफर करते हैं, फिर बाइंग टाइम कौन से टाइम पर करते हैं, उनका बजट साइकिल क्या रहता है, ठीक है, और स्पेंडिंग एपेटिटिस कितना किसी प्रोडक्ट पर स्पेंड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें पूरा एनालाइज करते हैं कि कस्टमर्स कौन सी रेंज के अंदर प्रोडक्ट्स खरीदते हैं, कौन से टाइम पर कौन सी सीज़न में ख़रीदते हैं, किस चीज़ को प्रीफर करते हैं। दूसरा है प्रोडक्ट्स को रीपोजिशनिंग और मैनेजिंग करना। कंपेयर किया जाता है उनकी परफॉर्मेंस को, उनकी कितनी सेल हुई है क्वार्टरली या ईयरली, वो भी ज्योग्राफिक रीजन के अंदर, ताकि जो प्रोडक्शन स्ट्रेटेजी है उसको उसी के अकॉर्डिंग बनाया जाए। क्योंकि अलग-अलग चीज़ों की डिमांड है वो ज्योग्राफिक जो रीजन्स है उनके अकॉर्डिंग भी अलग-अलग होती है, और उसी के साथ में सीजन है उसके अकॉर्डिंग भी अलग-अलग चीज़ों की डिमांड होती है। Analysing operations and looking for source of profit, managing customer relationship, making environmental corrections and managing the cost of corporate assets.
विलियम एच इनमोन, जो कि एक लीडिंग आर्किटेक्ट हैं डेटा Warehouse सिस्टम के कंस्ट्रक्शन में, उनके अकॉर्डिंग जो डेटा Warehouse की जो Definition वो इस प्रकार है। Data warehouse is a subject oriented, integrated, time variant and non volatile collection of data in support of management's decision making process. तो विलियम एच इमोन ने बोला कि डेटा Warehouse है वो एक तो सब्जेक्ट ओरिएंटेड होता है, फिर वो दूसरा है इंटीग्रेटेड होता है, तीसरा जो फीचर है उसका कैरेक्टरिस्टिक है वो टाइम वेरिएंट बताया है, और चौथा बताया है नॉन वोलेटाइल। तो ये चार मेन कैरेक्टरिस्टिक्स भी होते हैं इसके डेटा Warehouse के। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो हम इनको अच्छे से समझते हैं। अब सबसे पहले जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है सब्जेक्ट ओरिएंटेड। इसका क्या मतलब होता है? एक डेटा Warehouse है वो ऑर्गेनाइज किया जाता है किसी सब्जेक्ट के इर्द गिर्द। एक जो सब्जेक्ट होता है उसके ऊपर ही फोकस होता है कोई डेटा Warehouse, उसी पर ही ओरिएंटेड होता है। तो सब्जेक्ट ओरिएंटेड कौन-कौन से सब्जेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि कस्टमर, सप्लायर, प्रोडक्ट और सेल्स, ये अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं। तो इसमें क्या होता है कि हम जो डे टू डे जो ऑपरेशंस है, वो जो ट्रांजैक्शन है, उसके ऊपर फोकस नहीं करते हैं। जो डे टू डे ट्रांजैक्शन है, ऑपरेशन है, उस पर फोकस करता है जो हमारा ऑपरेशनल डेटाबेस होता है वो। डेटा Warehouse इस पर फोकस कंसंट्रेट नहीं करता है। तो फिर डेटा Warehouse किस पर कंसंट्रेट करता है? डेटा Warehouse फोकस करता है मॉडलिंग और एनालिसिस ऑफ डिसीजन मेकर्स। तो एनालिसिस और डिसीजन मेकिंग के लिए डेटा Warehouse प्रोवाइड करता है सिंपल और concise view of particular subject. तो इसके अंदर जो डेटा यूजफुल नहीं है जो डिसीजन सपोर्ट सिस्टम में, उनको शामिल नहीं किया जाता है। तो ये तो हो गया सब्जेक्ट ओरिएंटेड कि जिस सब्जेक्ट से रिलेटेड डेटा हमें चाहिए सिर्फ वही डेटा रहते हैं, फालतू के डेटा हम इसमें नहीं रखते हैं। दूसरा है इंटीग्रेटेड।
इंटीग्रेटेड का मतलब होता है कि एक डेटा Warehouse जब बनाया जाता है, तब जो डेटा हम इकट्ठा करते हैं, वो अलग अलग सोर्सेज से इकट्ठा करते हैं और वो सोर्सेज अलग अलग टाइप के होते हैं हीट्रोजीनस होते हैं। जैसे कि रिलेशनल डेटाबेस हो सकता है एक सोर्स, दूसरा सोर्स हो सकता है जो सिंपल फाइल्स होती है, फ्लैट फाइल्स। एक सोर्स होता है, हो सकता है ऑनलाइन ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड हो सकता है। तो ऐसे कई सारे सोर्सेज होते हैं। अब सारे सोर्सेज जब वो अलग अलग टाइप के होते हैं, उनका इंफॉर्मेशन स्टोर करने का तरीका भी सबका अलग अलग होता है। तो हमें सारे सोर्सेज से इंफॉर्मेशन है वो इकट्ठा करनी होती है और उनको एक फॉर्मेट के अंदर स्टोर करनी होती है, ताकि हमें उनको एनालिसिस करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आए। फिर होता है टाइम वेरिएंट। तो जैसा कि हम जानते हैं डेटा Warehouse में जो डेटा होता है वो कैसा होता है, हिस्ट्रिकल डेटा होता है। जैसे कि पिछले पाँच या दस साल का डेटा। तो जो भी डेटा उसमें स्टोर किया जाता है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एक टाइम होता है उससे रिलेटेड होता है। एक टाइम का फैक्टर उसके साथ में हमेशा रहता है। जैसे कि हम कोई मोबाइल बेचने वाली कंपनी है, वो एनालिसिस कर रही है, तो वो देखेगी टाइम के साथ कि पिछले तीन महीने में कितने मोबाइल बिके, या पिछले एक महीने में, या पिछले पाँच साल में कितने बिके। जैसे म्यूचुअल फंड्स है, शेयर मार्केट है, तो उनका एनालिसिस होता है पिछले एक महीने में कितना ऊपर नीचे गया, पिछले एक साल में कितना गया। फिर वो भी पर्टिकुलर सेक्टर में, कौन से सेक्टर में, ऑटोमोबाइल सेक्टर है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, तो कौन से सेक्टर में कितना ऊपर नीचे गया। तो एक जो टाइम वाला फैक्टर है वो हमेशा रहता है, इसलिए ये टाइम वेरिएंट होते हैं। क्योंकि मोबाइल की जो बिक्री हो रही है या ऑटोमोबाइल्स की बिक्री हो रही है, तो उसको स्टडी कर रहे हैं। अब पिछले जो दो तीन महीने के डेटा लेंगे, तो जैसे कि अभी टू ज़ीरो टू ज़ीरो में कोरोना वायरस का इफेक्ट चल रहा है, तो अभी जो डेटा आया है कि पिछले जो एक महीना है उसके अंदर किसी भी कंपनी की कोई भी गाड़ी नहीं बिकी है, मतलब जीरो सेल। जहाँ लाखों गाड़ियाँ बिकती हैं वहाँ पर बिल्कुल जीरो सेल है। तो लगभग हर एक सेक्टर का यही हाल है। तो वो टाइम के अकॉर्डिंग, तो अब पिछले जो एक क्वार्टर का देखेंगे हम तो उस क्वार्टर के अंदर जो सेल्स है वो बहुत कम होगी। फिर चौथा जो कैरेक्टरिस्टिक है वो नॉन वोलेटाइल। देखिए डेटा Warehouse क्या होता है कि एक ऐसा स्टोरेज होता है डेटा का जो कि जो ऑपरेशनल जो एनवायरनमेंट है उससे अलग होता है। तो ये दोनों के अंदर सेपरेशन होने से डेटा Warehouse है उसको ज़रूरत नहीं है ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग की, रिकवरी की ज़रूरत नहीं है, कॉन्करेंसी कंट्रोल मैकेनिज्म की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम डे टू डे ट्रांजैक्शन है उसको नहीं इसमें एनालिसिस कर रहे हैं। तो इसमें मेनली दो ही ऑपरेशंस परफॉर्म होती है डेटा Warehouse में। एक तो जब हम डेटा को लोड करते हैं उस टाइम पर लोड करना, और फिर जब एनालिसिस करेंगे तो डेटा को एक्सेस करना। तो यहाँ पर न तो हम अपडेट कर रहे हैं और न ही डिलीट कर रहे हैं, इसका मतलब मॉडिफिकेशन नहीं हो रहा है डेटा में। और मॉडिफिकेशन करने का मतलब वोलेटाइल डेटा, और मॉडिफिकेशन नहीं हो रहा है इसका मतलब नॉन वोलेटाइल। इसका मतलब डेटा Warehouse में एक बार जो डेटा स्टोर हो गया उसको हम मॉडिफाई नहीं करते हैं बाद में, सिर्फ उस डेटा को हम यूज करते हैं एनालिसिस के लिए। तो आज के वीडियो में हमने डेटा Warehouse के बारे में पढ़ा, डेटा Warehouse के चार कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े। इस वीडियो में इतना ही। इसके बाद में आगे जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें हम पढ़ेंगे डेटा Warehouse और जो ऑपरेशनल डेटाबेस होता है उनमें क्या अंतर होता है। Thank you.